ओके अलो फ्रेंड किसे हो आप सब में विसी और आप देखरें बाउन टो इन्वेस यूट्यूब चैलन इस वीडियो में हम बात करेंगे जो उमारा निप्टी है वो नेक्स्ट विक कैसा रह सकते हैं हम टेक्निकल एनालिसिस करेंगे सपोर्ट रजिस्टन्स फाइंड करने क को सिस करेंगे ओप्सन चैन में देखेंगे कि ओप्सन चैन में कहा सपोर्ट है कहा रजिस्टन्स है तो दोस्तों अभी तक आपने उमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए क्योंकि हम ऐसे वीडियो हरो जर दिन लेते आते और जो सब्सक्राइब जरूर के पांशल आपको कि इसको ब्रेक करना हार्ड होगा अगर इसके बाट की हम बात करें तो 9400 छो और नीचे के सब्सक्राइब 9700 ये डो लेवल आते तो 9700 भी एक अच्छा वर्क कर सकता है आपका सपोर्ट की तरह लेकिन देखना पड़ेगा लाइव में क्या हो रहा है साथ ऐसा भी हो कि यह इधर से निकल के यहां सिप्ट हो जाए तो जो आप आइडिया लगाओ गए वो लाइव में बेटर आइडिया आएगा यहां हम एक रेंज की बात कर रहें कहां सपोर्ट हो सकते हैं कहां रजिस्टन्स हो सकते हैं तो पूट साइट से जो हमें सपोर्ट मिला है जो में सपोर्ट है वो है 9500 बाद में हम रजिस्टन्स की बात करें मतलब कोल साइट देखें तो कोल साइट आपको सबसे ज़्याद OI build up देखने को मिल रही है अभी इधर जो है 10,000 अभी ये 10,000 का level है अगर ये क्या है कि break हो जाता है तो क्या होगा यहां जो OI build up हो रही है वो क्या हो जाएगा और उपर चली जाएगे मतलब ये 10,100, 200, 300, 400 ऐसे ऐसे आगे shift हो जाती है तो जो ये 10,300 का level है वो next week आपके का level है वो मैं option chain से next week के लिए आपका resistance की तरह मान सकता हूँ नॉर्मली आप put side OI देखो तो 9700, 9500 और बाद में 9400 अगर हम call side देखे तो इतनी जादा एक ही stack price पे वो है 10,000 और हाल फिलाल उसके आजू-बाजू ही अपना नेप्टी trade करा है तो मैं इसको ज्यादा relevant नहीं मा नहीं मैं थोड़ा दूर का देख रहा हूँ तो 10,300 और 10,400 हमारा next resistance हो सकता है अभी एक बार चार्ट पे भी देख लेए और चार्ट पे देख रहे हो तो 10,000 पे सबसे ज्यादा हुआ है ये call set बाद में देखो उसके बाद किस क्या है कि एक average की तरह ही है तो option change से हमें ये लगता है कि जो हमारा range रह सकती है वो 10,300,400 से लेके 9,700 जो पहला आता है उसके बाद अगर ये इसको break करके निकल जाता है तो 9,500 हमारा support रह सकता है अगर हम OI build up की बाद करें तो put set salt build up हो रहा दिख रहा है और call set long C हो रहा है तो इसका मतलब एक view निकल के आता है जो है action chain analysis अभी हम chart की ओर देखते है अब हम आ चुके nifty के chart के उपर तो जो हमारे closing है वो 10,000 के आसपास होई है तो पहले हम support की बाद कर लेते है जो मेरा पहला support है वो मैं ये लूँगा मतलब इस candle का low जो है 9500 मतलब मैं इसको 9500 मान सकता हूँ क्योंकि आप देख रहें कि OI में 9500 पर एक अच्छी खासी OI बिल्डप थी तो में जो हमारा पहला support होगा वो होगा 9500 अगर ये इसको भी break करके नीचे चला जाता है तो जो मेरा दूसरा support होगा वो होगा 9321 मतलब 9300 एप्रोक्स में बोल रहा हूँ 9300 का जो हमारा support होगा वो next support होगा अगर ये 9500 को break कर देत रहा है तब अगर हम resistance की बात करें तो हमें resistance में आप देख रहो कि जो में resistance ले रहा हूँ है हमारा next high मतलब जो पिछला high था वही तो मैं ये resistance अभी मान रहा हूँ कि अभी ये क्या है कि nifty अगर उपर जाता है तो ये level इसको break करना थोड़ा hard हो जाएगा जो level आ रहा है वो 10,326 का level और अगर ये इसको भी break करके उपर चला गया तो उसके उपर ही थोड़ा हमारा क्या है कि एक level आ रहा है जो अभी आपको बताएंगे वो level कौन सा है जो level आ रहा है वो आ रहा है 10,436 का level तो मैं इसको एक zone की तरह मानूँगा मैं इधर क्या है कि buy करने का नहीं सोच हो सकता है अगर इधर से reversal sign दे तो मैं sell करना सोचूंगा या तो क्या है कि इसको break करने का weight करेंगे हम तो जो ये zone है वहाँ आम buying नहीं करेंगे ये पूरा zone हमारे लिए resistance की तरह work करेगा जो आप मान सकते हो 10,330 से लेके 10,440 तक तो ये हो गया हमारा सपूटीन resistance अभी ये ज आपको और बेटर आइडिया आए तो अभी मैंने इस पर फिबोना ची लेवल ड्रो कर दिये तो कौन सा high लिया है कौन सा low लिया है वो देख लेते ये मैंने high लिया है और ये मैंने low लिया है जो पिछला swing high low है वही मैंने लिया तो आप देखो एक बार नीचे आए फिर से ये 50 के level से नीचा है फिर से अपर गया है तो देखो approach जो आपका 0.61 का level है उसके आसपास से ही नीचा है exact नहीं है लेकिन थोड़ा नीचे से आया तो अभी ये नीचे का फिर से अपर आया तो इसलिए मैंने 0.61 का level है उसको resistance की तरह लिया है और नीचे का जो ये 0.38 का level उस उसको मेंने support की तरह लिए, तो ये हो गए हमारे nipty के support in resistance, अगर हम क्या है कि support in resistance की तरह से देखे कौन से हमारे support होगे, कौन से resistance होगे, तो जो हमारा पहला support होगा, वो 9500 का होगा, और अगर उसको break करके नीचे चला चाता है, तो 9300 का level हमारा support की तरह work कर सकता है, resistance की बात करें, तो make zone की तरह उसको ले रहा हूँ, जो zone आ रहा है, वो आ रहा है, 10330 से लेके 10440 तक, अगर ये zone में मेरे को कुछ भी sell side signal मिला, तो sell side के लिए हम जाएंगे, लेकिन वहाँ हम buying नहीं करेंगे, अगर हम nipty next week कौन से range में रह सकता है, उसकी बात करें, तो मेरे इसाब से nipty next week 9500 से लेके 10300 तक ये range में रह सकता है, अगर ये 10300 की range break करता है, तो next level 10500 होगा, लेकिन मेरे इसाब से 9500 से लेके 10300 के बीच में ये trade कर सकता है, तो ये था हमारा छोटा सा वीडियो nipty के उपर, अगर ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लेगी हो, त आप लाइक कोमेट करोगे, तभी तो हमें मोटिविशन मिलेगा, और ये से वीडियो आगे लेकाएंगे, तो प्लीज यारो लाइक कोमेट और सब्सक्राइब कर देना, चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले टटा, गुडबाई, जैहिन